Hello friends, welcome to study tricks. इस video में हम डिस्कस करेंगे vishv ki pramukh jalsandhiyon के बारे में। दोस्तों, हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको हर एग्ज़ाम में इससे क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं। तो इस video में हम 25 plus important one liner question discuss करेंगे। अगर आप इनकी प्रैक्टिस करते हैं और इन्हें अच्छे से देखते हैं तो मैं उम्मीद करता हूं आपको अपने आने वाले एग्ज़ाम में हो सकता है इससे क्वेश्चन देखने को मिले। तो video को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. तो हमारा पहला क्वेश्चन है, vishv की सबसे चौड़ी जलसंधि कौन सी है? friends, डेविस जलसंधि विश्व की सबसे चौड़ी जलसंधि है, तो आप इसे ध्यान रखें। इससे रिलेटेड कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है और आगे भी आने के चांसेस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कौन सी जलसंधि तिथि रेखा के समांतर है? friends, बेरिंग जलसंधि तिथि रेखा के समांतर है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है हमारा, बेरिंग जलसंधि किन दो स्थल भागों को अलग करती है? friends, एशिया और उत्तरी अमेरिका, इन दोनों को बेरिंग जलसंधि अलग करती है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, होर्मुज जलसंधि किन दो देशों को अलग करती है? friends, होर्मुज जलसंधि ईरान व ओमान को अलग करती है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, टारस जलसंधि किसे अलग करती है? friends, टारस जलसंधि ऑस्ट्रेलिया एवं पपुआ न्यू गिनी को अलग करती है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पाक जलसंधि किन दो देशों को अलग करती है? friends, इस जलसंधि को लेकर स्टूडेंट में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है पाक के नाम से, और वो भारत और पाकिस्तान के मध्य समझते हैं, इसलिए पाकिस्तान को ऑप्शन टिक करके चले आते हैं, लेकिन ये गलत है, तो आपको इसे खासकर ध्यान रखना है इस क्वेश्चन को। पाक जलसंधि भारत और श्रीलंका को अलग करती है, तो आप इसे ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है हमारा, मलक्का जलसंधि किन दो सागरों को अलग कर जोड़ती है? friends, अंडमान सागर दक्षिणी चीन सागर को मलक्का जलसंधि जोड़ती है, तो आप इसे ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, भूमध्य सागर व अटलांटिक महासागर को कौन सी जलसंधि जोड़ती है? friends, जिब्राल्टर की संधि भूमध्य सागर व अटलांटिक महासागर को जोड़ती है, तो आप इस जलसंधि को ध्यान रखें, इससे भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जल डमरू मध्य क्या है? friends, जल डमरू मध्य क्या होता है? दो सागरों को मिलाने वाली कड़ी, तो आप इसे भी ध्यान रखें।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कौन सी जलसंधि यूरोप को अफ्रीका से पृथक करती है? friends, जिब्राल्टर की संधि, जलसंधि यूरोप को अफ्रीका से अलग करती है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मलक्का जल डमरू मध्य किन दो सागरों को जोड़ता है? friends, प्रशांत महासागर और हिंद महासागर को मलक्का जल डमरू मध्य जोड़ता है, तो आप इसे ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जिब्राल्टर की संधि किन देशों को अलग करती है? friends, स्पेन व मोरक्को को जिब्राल्टर की संधि अलग करती है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंग्लिश चैनल कहाँ स्थित है? friends, इंग्लिश चैनल इंग्लैंड व फ्रांस के बीच स्थित है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, ग्रेट चैनल किसे पृथक करता है? दोस्तों, ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से ग्रेट चैनल अलग करता है, तो आप इसे भी ध्यान रखें, इससे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। friends, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो आप video को लाइक जरूर कर दें और video को शेयर भी करें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस जलडमरू मध्य से सुरंग निकला, निकाली गई है? friends, डोवर जल डमरू मध्य से सुरंग निकाली गई है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डोवर जल डमरू मध्य से निकाली गई सुरंग किन देशों को जोड़ती है? friends, यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस को डोवर जल डमरू मध्य से निकाली गई सुरंग जोड़ती है, तो आप इसे ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, लुजोन की संधि किन दो सागरों को जोड़ती है? friends, दक्षिणी चीन सागर और फिलीपींस सागर को लुजोन की संधि जोड़ती है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, डेनमार्क की संधि किन दो सागरों को जोड़ती है? तो डेनमार्क की संधि उत्तरी उत्तरी अटलांटिक और आर्कटिक महासागर को जोड़ती है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, डोवर की संधि किसे जोड़ती है? friends, डोवर की संधि इंग्लिश चैनल एवं उत्तरी सागर को जोड़ती है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डोवर संधि कहाँ है? friends, डोवर संधि इंग्लैंड व फ्रांस के बीच है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कुक जल संधि कहाँ है? तो friends, आपको ध्यान रखना है, कुक जल संधि न्यूजीलैंड में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुंडा की संधि किन सागरों को जोड़ती है? friends, सुंडा की संधि जावा सागर और हिंद महासागर को आपस में जोड़ती है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन हमारा, सुंडा की संधि कहाँ है? दोस्तों, सुंडा की संधि इंडोनेशिया में स्थित है, तो आप इसे भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टोकरा की संधि कहाँ है? तो टोकरा की संधि जापान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, टोकरा की संधि किन सागरों को जोड़ती है? friends, पूर्वी चीन सागर एवं प्रशांत महासागर को टोकरा की संधि जोड़ती है, तो आप इसे भी ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा लास्ट क्वेश्चन, हडसन की संधि कहाँ है? friends, हडसन की संधि कनाडा में स्थित है और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आपको इसे खासकर ध्यान रखना है। friends, ये थे विश्व की प्रमुख जल संधियों से 25 plus important one liner question. I hope इन्हें आपने अच्छे से देखा होगा और अच्छे से प्रैक्टिस की होगी। तो मैं उम्मीद करता हूं अगर आपने video शुरू से लेकर एंड तक देखा है तो आपको अपने एग्जाम में हो सकता है इससे क्वेश्चन देखने को मिले। friends, अगर आपको video पसंद आया है तो video को लाइक कर दें और जितना ज़्यादा हो सकता है video को शेयर करें, और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट video में अपने नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।